गुवाहाटी के फाइव स्टार होटल के रिसेप्शन पर एक व्यक्ति कॉल करता है। कॉल कर कर वो व्यक्ति कहता है कि आपको कमरा नंबर 922 में जाकर देखना चाहिए। वहाँ पर जो व्यक्ति हैं, जो गेस्ट हैं, उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। जैसे ही सूचना मिलती है, रिसेप्शन से एक स्टाफ दौड़ता हुआ कमरा नंबर 922 में जाता है और जब वो वहाँ जाकर देखता है तो उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। दरअसल जिस व्यक्ति ने कॉल किया था उस व्यक्ति ने बताया था कि वहाँ पर जो गेस्ट हैं उनकी तबीयत ख़राब है, बल्कि स्थिति बिल्कुल विपरीत होती है। वहाँ जो व्यक्ति था वो व्यक्ति खून से लथपथ फर्श पर पड़ा हुआ था। साथ ही उसकी जब नब्ज टटोली जाती है तो पता चलता है कि उसकी मौत हो चुकी है। अब वो व्यक्ति दौड़ता हुआ रिसेप्शन पर आता है, मैनेजर को आकर पूरी बात बताता है। मैनेजर नज़दीकी पुलिस स्टेशन कॉल करता है और पुलिस वालों को पूरी घटना बताता है। मौका वारदात पर पुलिस पहुंचती है, उस डेड बॉडी को अपने कब्जे में लेती है और उस डेड बॉडी के बारे में पता करने की कोशिश करती है कि आखिरकार इसका नाम क्या है, कहाँ का यह रहने वाला है और इसकी हत्या क्यों की गई है। साथ ही ये भी पता करने की कोशिश करती हैं कि जिस व्यक्ति ने कॉल किया था वो कॉल बाहर से आया था या फिर होटल के ही किसी रूम से। तो पता चलता है कि होटल के ही एक रूम से वो कॉल आया था। जिस रूम से कॉल आया था उस व्यक्ति के बारे में पता किया जाता है। साथ ही होटल के सीसीटीवी कैमरे खंगाले जाते हैं तो पता चलता है कि जिस व्यक्ति ने कॉल किया था वो सीसीटीवी कैमरे में होटल से बाहर भागता हुआ दिखाई दे रहा है। जैसे तैसे कर कर उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया जाता है। साथ ही पता किया जाता है कि जिस व्यक्ति की हत्या की गई है वो व्यक्ति कोई साधारण व्यक्ति नहीं बल्कि एक करोड़पति कारोबारी व्यक्ति हैं। बस उस व्यक्ति के शौक थोड़े से गलत थे, इसी के चलते उसकी हत्या कर दी गई है। इस मामले की छानबीन की जाती है। छानबीन में कई सारे खुलासे होते हैं और हत्या क्यों की गई इसके पीछे का पूरा कारण भी निकल कर आता है। आज इस कहानी में, इस घटना में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार ऐसा क्या हुआ था जिसके चलते उस व्यक्ति की हत्या कर दी गई। इस घटना के पीछे की पूरी सच्चाई जानने के लिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार, मेरा नाम है संजय। आज मैं आपको सच्ची घटना सुनाने जा रहा हूँ। ये सच्ची घटना है असम प्रदेश की। असम प्रदेश का सबसे बड़ा नगर है गुवाहाटी। दरअसल इस कहानी की शुरुआत होती है पश्चिमी बंगाल के कोलकाता से। मैं बात कर रहा हूँ नवंबर 2023 की। एक व्यक्ति जो कि महाराष्ट्र के पुणे शहर का रहने वाला होता है, जिसका नाम होता है संदीप सुरेश कामले। उम्र उसकी बयालीस साल के आसपास, जो कि कारों का डीलर होता है। वो व्यक्ति पुणे के ही शास्त्री नगर का निवासी होता है। एक बार वो ऑफिस टूर से कोलकाता गया हुआ था। कोलकाता वो घूमने फिरने के बाद वो पहुंचता है बोर दोलाई हवाई अड्डे के पास जो एक फाइव स्टार होटल है, उस फाइव स्टार होटल पर वो पहुंचता है। वहां पर रात बिताता है। उस होटल की जो सुख सुविधाएं थी, वहां पर जो फैसिलिटी थी, वो उसे काफ़ी अच्छी लगती हैं। साथ ही वहां पर अच्छी लगती हैं जो लड़की उसे सर्विस दे रही थी। उस लड़की पर वो मोहित हो जाता है। उस लड़की से वो बातचीत करता है और उसे कहता है कि आप मुझे काफ़ी अच्छे लगते हो।
आपने जो सर्विस दी वो सर्विस भी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। लड़की ये बात सुनकर खुश हो जाती है। वो कारोबारी व्यक्ति वहाँ से चला जाता है, लेकिन फिर वो कारोबारी व्यक्ति कुछ महीनों बाद वापस लौटकर उसी होटल में आता है। जब वो उस होटल में वापस लौट कर आता है तो वो लड़की उससे वहाँ पर मिलती है। उस लड़की से वो बातचीत करता है और कहता है कि देखो, मैं तुमसे मिलने के लिए वापस दोबारा आ गया। लड़की भी ये बात सुनकर खुश होती है। अब दोनों के बीच में बातों का सिलसिला बढ़ता है और वो कारोबारी व्यक्ति जब वहाँ से जाने लगता है अगले दिन, तो वो कारोबारी व्यक्ति उस लड़की को कहता है कि मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ। अब दोस्ती की बात आती है तो लड़की भी हाँ कर देती है, साथ ही दोनों के नंबर एक्सचेंज हो जाते हैं। अब आए दिन वो दोनों एक दूसरे से बातचीत करने लगते हैं, बातों का सिलसिला आगे बढ़ता है और जब बातों का सिलसिला आगे बढ़ता है तो वो कारोबारी जो व्यक्ति था उसके दिल में उस लड़की के लिए प्यार उमड़ने लगता है। अब वो कारोबारी व्यक्ति वापस लौटकर उसी होटल में आता है। जब होटल में आता है तो उस लड़की से बातचीत करता है और उस लड़की को कहता है कि अगर तुम्हें एतराज़ ना हो तो हम किसी दूसरी होटल में चलेंगे, वहाँ पर बातचीत करेंगे, घूमेंगे फिरेंगे और अपने हिसाब से खाएंगे पिएंगे। लड़की मना नहीं करती है, उस कारोबारी व्यक्ति के साथ जाने के लिए हाँ भी कर देती हैं। लड़की जिसका नाम होता है अंजलि सो, जिसकी उम्र होती है 22 साल। उस कारोबारी व्यक्ति की उम्र थी 42 साल और इस लड़की की उम्र 22 साल के आसपास होती है, यानी कारोबारी व्यक्ति से 20 साल छोटी लड़की होती है। अब वो लड़की उसके साथ चली जाती हैं। जैसे ही वो दूसरी होटल में जाते हैं, एक रूम बुक करते हैं, उस रूम के अंदर रुकते हैं, अपने हिसाब से एंजॉय करते हैं। लेकिन अब ये दोनों एक दूसरे के इतने करीब आ जाते हैं कि इन दोनों के बीच में जो कपड़े होते हैं वो कपड़े बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, यानी दोनों एक दूसरे के साथ अब शारीरिक संबंध बनाते हैं। जब दोनों एक दूसरे के साथ शारीरिक संबंध बना रहे थे, उसी बीच जो कारोबारी व्यक्ति होता है वो उस लड़की से कहता है कि ये जो पल है, ये जो समय है, इसे मैं अपने मोबाइल फ़ोन पर कैद करना चाहता हूँ। लड़की ना नुकुर करती है, विरोध भी करती है, लेकिन कारोबारी व्यक्ति अपने रोब पर, अपने दम पर, या फिर यूं कहें कि अपने पैसे के दम पर उस लड़की की ना को हाँ में बदल देता है। वो कारोबारी व्यक्ति उस लड़की का जिस स्थिति में वो होती हैं बिना कपड़ों के, वैसे ही उसका वीडियो भी बनाता है, साथ ही उसके कुछ फोटोग्राफ्स खींच लेता है। अब यह सिलसिला जैसे तैसे कर कर आगे बढ़ता है। आए दिन एक दूसरे से मिलते जुलते रहते थे। कभी कभार वो कारोबारी व्यक्ति उस लड़की को कोलकाता भी बुला लिया करता किसी दूसरी होटल में, या फिर कभी कभार वो उसे महाराष्ट्र यानी पुणे भी बुला लिया करता। जहाँ पर वो उस लड़की को बुलाता था वो लड़की वहाँ पर पहुँच जा पहुँच जाया करती थी। वो कारोबारी व्यक्ति उसे पैसा भी दिया करता था, साथ ही उसकी हर एक सुख सुविधा को पूरा किया करता था। लड़की को अच्छा लग रहा था, किसी प्रकार की उसे दिक्कत परेशानी नहीं लग रही थी। लेकिन जैसे जैसे कर कर समय गुजरता है तो समय के साथ ही इस लड़की को पता चलता है कि ये व्यक्ति शादीशुदा है, तेरह साल की इसकी बच्ची भी है। अब समय गुजरता है तो एक दिन ऐसा आता है कि ये जो कारोबारी व्यक्ति हैं वो उस लड़की को कहता है कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ।
जब बात शादी की आती है तो लड़की इस बात का विरोध करती है और कहती है कि तुम तो पहले से ही शादीशुदा हो, तेरह साल की तुम्हारी बेटी है, उसका क्या होगा और मुझसे तुम शादी करोगे तो मुझे कहाँ रखोगे। सब कुछ उस कारोबारी व्यक्ति को बताती हैं, लेकिन जो कारोबारी व्यक्ति है वो उस लड़की को कहता है कि शादी करूंगा तो सिर्फ तुमसे ही, चाहे मुझे आगे चलकर कुछ भी करना पड़े। लेकिन जो लड़की थी वो इस बात के लिए सरासर मना कर देती है। अब जब वो मना करती हैं तो जो कारोबारी व्यक्ति था वो उस लड़की को वो अश्लील फ़ोटो, वो वीडियो दिखाता है जो उसने उस समय कैप्चर अपने मोबाइल फ़ोन में किए थे। अब लड़की परेशान हो जाती है कि इसको क्या कहें। साथ ही उस कारोबारी व्यक्ति के पास उस लड़की के परिवार के या यूं कहें कि परिवार के सदस्यों के कई सारों के नंबर भी थे। अब जब वो लड़की हाँ नहीं करती है तो वो कारोबारी एक दिन परिवार के ही किसी सदस्य के नंबर पर वो फोटो और वीडियो डाल देता है। जब परिवार तक ये बात पहुंचती है तो परिवार के लोग उस लड़की को भला बुरा बोलते हैं। हर एक व्यक्ति तक ये बात पहुंच जाती है कि ये लड़की जिस होटल में काम करती है ये किस तरह का काम करती है, उसकी छवि खराब होने लगती है। अब जब लड़की के चरित्र पर बात आने लगती है तो वो जो लड़की होती है वो लड़की अपने प्रेमी को जाकर पूरी बात बताती है। दरअसल उस लड़की का एक बॉयफ्रेंड भी होता है जिसका नाम विकास सो होता है। विकास सो जो कि रहने वाला तो यूपी का होता है, लेकिन फ़िलहाल वो भी हावड़ा ही रह रहा था, हावड़ा का ही निवासी होता है। विकास सो को पूरी बात बताती हैं। इस लड़की का पहले ही बॉयफ्रेंड होता है, लेकिन फिर भी ये लड़की उस कारोबारी व्यक्ति के साथ शारीरिक संबंध बनाती है। अब जब विकास सो को पूरी बात मालूम पड़ती है तो दोनों मिलकर एक प्लानिंग बनाते हैं। प्लानिंग के तहत वो लड़की अपने प्रेमी को कहती है कि मैं एक होटल बुक करूंगी, उस होटल पर रूम भी बुक करूंगी, सब कुछ तुम्हें बताऊंगी, तुम्हें सिर्फ वहां आकर उसका जो मोबाइल है वो मोबाइल फ़ोन चुरा कर वहां से भाग जाना है। अपनी प्लानिंग के तहत ये लोग एक होटल बुक करते हैं चार फरवरी 2024 को, और वो होटल होती है redisan blue hotel, और वो होटल होती है असम प्रदेश का ही एक शहर है गुवाहाटी, वहाँ पर ये होटल बुक करते हैं। चार फरवरी 2024 को होटल बुक किया जाता है। वो लड़की कारोबारी व्यक्ति को बताती भी है कि आपको उस होटल में आना है, लेकिन कारोबारी व्यक्ति को पता नहीं था कि वहाँ पर उसका बॉयफ्रेंड या फिर उसका प्रेमी भी आने वाला है। पाँच फरवरी 2024 को ये कारोबारी व्यक्ति उस होटल पर पहुंच जाता है जिसका कमरा नंबर होता है 922। पास वाले ही रूम पर उस लड़की का प्रेमी भी आया हुआ था। जैसे ही ये कारोबारी व्यक्ति नहाने के लिए अंदर जाता है तो वो विकास सो उस रूम के अंदर आता है और कारोबारी व्यक्ति के मोबाइल फ़ोन को चुराने की कोशिश करता है, लेकिन ये कारोबारी व्यक्ति उस व्यक्ति को, यानी जो उस लड़की का प्रेमी होता है, उसे मोबाइल फ़ोन चुराते हुए देख लेता है। जब मोबाइल फ़ोन चुराते हुए देखता है तो कारोबारी व्यक्ति दौड़ता हुआ बाहर आता है और अपने मोबाइल फ़ोन को पकड़ लेता है। अब दोनों के बीच में छीना चपटी होती है और इसी हाथापाई के बीच वो जो कारोबारी व्यक्ति होता है वो परस्पर गिर जाता है। परस्पर गिरने से उसके सिर पर इतनी ज़ोरों से चोट आती है कि उसके सिर से खून निकलने लगता है और वो वहीं पर बेहोश हो जाता है। ये दोनों, यानी वो जो अंजलि होती है, अंजलि और विकास वहाँ से मोबाइल फ़ोन लेकर वहाँ से फरार हो जाते हैं, वहाँ से निकल जाते हैं। लेकिन उसी समय जो विकास होता है उसके दिमाग में आता है कि क्यों ना इस व्यक्ति के बारे में, यानी जो वो जो व्यक्ति फर्श पर पड़ा हुआ है उसके बारे में रिसेप्शन पर सूचना दी जाए, क्योंकि हो सकता है शायद अगर इसे गहरी चोट लगी हो तो इसकी मौत भी हो जाए। अगर होटल वाले आकर इसे संभालेंगे, इसे आकर देखेंगे तो हो सकता है वो उसे हॉस्पिटल भर्ती करवाएंगे और इसकी हालत सही हो जाएगी। इसी बीच विकास सो अपने रूम से रिसेप्शन पर कॉल करता है। रिसेप्शन पर कॉल करने के बाद पूरी कहानी, पूरी घटना उनको बताता है कि इस रूम के अंदर, यानी फलाना फलाना, यानी उन्नीस नौ सौ बाईस जो रूम है उस रूम के अंदर एक व्यक्ति है जिसकी तबीयत ख़राब है, आप एक बार आकर चेक करें। होटल का एक स्टाफ आता है, आकर चेक करता है तो पता चलता है कि उस व्यक्ति की मौत हो चुकी है। नज़दीकी पुलिस स्टेशन पर कॉल किया जाता है, पुलिस वाले मौका वारदात पर पहुंचते हैं। जब मौका वारदात पर वो पहुंचते हैं तो वो देखते हैं कि जो व्यक्ति है उसकी तो मौत हो चुकी है। साथ ही वो पता करते हैं कि किस रूम से कॉल आया था। तो जब गेस्ट लिस्ट चेक की जाती है होटल की तो उसमें से दो नाम निकल कर आते हैं, जिसमें अंजलि सो और विकास सो। अब पुलिस सीसीटीवी कैमरे खंगालती हैं तो सीसीटीवी कैमरे में वो दोनों भागते हुए नजर आते हैं। अब पुलिस गुवाहाटी के बस स्टैंड से लेकर रेलवे स्टेशन, चाहे हवाई अड्डा, हर एक जगह पर नाकाबंदी कर देती है, हर जगह पर पुलिस तैनात कर देती है कि जाएंगे तो कहाँ जाएंगे। अब जब गेस्ट लिस्ट में उनके नाम चेक किए जाते हैं, साथ ही पुलिस हवाई अड्डे पर भी पता करती है। हवाई अड्डे पर एक हवाई जहाज या यूं कहें कि एक प्लेन जो कि गुवाहाटी से कोलकाता के लिए रवाना होने वाला होता है, शाम के करीब नौ बजकर पंद्रह मिनट के आसपास का समय था। उस फ्लाइट में जब पैसेंजरों के नाम चेक किए जाते हैं तो उसमें उन दोनों का नाम मिलता है, विकास सो और अंजलि सो का नाम मैच हो जाता है। पुलिस एयरपोर्ट पहुंचती है और एयरपोर्ट से दोनों को गिरफ्तार करती है। गिरफ्तार करने के बाद उन्हें पुलिस स्टेशन लाया जाता है। पुलिस स्टेशन लाने के बाद जब लड़की से पूछा जाता है तो लड़की अपने साथ घटी पूरी घटना बताती है। वो बताती है कि ये जो कारोबारी व्यक्ति था इसे मारने का इनका कोई इरादा नहीं था, बल्कि ये कारोबारी व्यक्ति आए दिन उस लड़की को ब्लैकमेल करता था। उस लड़की का काफ़ी दिनों से या काफ़ी महीनों से वो शोषण कर रहा था, साथ ही शादी के लिए भी उस पर प्रेशर डाल रहा था। इनका इरादा सिर्फ इतना सा था कि इस कारोबारी व्यक्ति के पास जो मोबाइल है उस मोबाइल के अंदर इस लड़की की जो फोटो और जो वीडियो है उनको जैसे तैसे कर कर ये डिलीट कर दें। इनका इरादा सिर्फ इतना सा था कि जैसे तैसे कर कर ये मोबाइल फ़ोन को चुराएंगे और फोटो और वीडियो को ये डिलीट मार देंगे, जिससे ये कहानी जहाँ की जहाँ ख़त्म हो जाएगी। और ये जो कारोबारी व्यक्ति हैं जो जिस तरह से उस लड़की को परेशान करता है शायद उसे परेशान करना बंद कर देगा। लेकिन इन्हें नहीं पता था कि इस घटना में उस कारोबार, कारोबारी व्यक्ति को इतनी चोट पहुँचेगी कि उसकी मौत भी हो जाएगी। फिलहाल पुलिस ने इन दोनों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस का कहना है कि मामला दर्ज कर कर इस मामले को कोर्ट में भेजा जाएगा। कोर्ट ही इस मामले का निर्णय करेगा कि इनको कितनी सज़ा होनी चाहिए, इनको क्या सज़ा होनी चाहिए, सब कुछ कोर्ट के हाथ में है। अब कोर्ट का निर्णय कब आता है ये तो भविष्य के घर में छिपा हुआ है। आगे चलकर इनको क्या सज़ा होती है, क्या सज़ा नहीं होती है, ये तो कोर्ट ही डिसाइड करेगा। बाकी दोस्तों इस घटना के बारे में आपका क्या कहना है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
साथ ही इस घटना को सुनाने का उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना या फिर किसी की बदनामी करना नहीं है, अपितु आपको सतर्क व आपको सावधान करना है। आप सतर्क रहें, सावधान रहें और क्राइम से हमेशा दूर रहें। बल्कि मिलते हैं फिर एक और सच्ची घटना, सच्ची वारदात के साथ। तब तक के लिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।